कॉंग्रेस आज अपना 149 पा स्थापना दिवस मना रही है 1885 में बनी ये पार्टी आज भले ही विपक्ष में है लेकिन कभी इसका पूरे देश में एक अथर राज हुआ करता था कॉंग्रेस के स्थापना दिवस के मौके पर आये जानते हैं पार्टी के अब तक के सफर के बारे में जैसा कि आप जानते हैं कॉंग्रेस के स्थापना 1885 में हुई थी आज ही के दिन 149 साल पहले थियोसोफिकल सोसाइटी के प्रमुक सदस से रहे एयो ह्यूम की पहल पर मुंबई के गोकुल दा संस्कृत कॉलेज मैदान में देश भर के कई प्रांतों से राजनीती और सामाजिक विचारधारा के लोग एक मंच पर एकत्र हुए थे यह राजनीतिक एकता एक संगठन में तबदील हुई और उस संगठन का नाम रखा गया कॉंग्रेस पार्टी के गठन के बाद एयो ह्यूम इसके संस्थापक महासचेव बने और वोमेश चंदर बैनल जी को पार्टी का पहला अध्यक्ष ने उक्त किया गया पार्टी में उस वक्त इन दोनों के अलावा 71 सदस्य और थे 149 साल में कॉंग्रेस को 56 अध्यक्ष मिल चुके हैं सबसे जादा 45 सालों तक कॉंग्रेस की कमान गांधी परिवार के पास रही साल 1985 से लेकर 1919 तक कॉंग्रेस पार्टी में नहरू गांधी परिवार का जादा दखल नहीं था साल 1919 में कॉंग्रेस पार्टी के अमरित सर अधिवेशन में मोतिलाल नहरू को इसका नया अध्यक्ष चुना गया 1928 में उन्हें कलकत्ता के अधिवेशन में एक बार फिर से अध्यक्ष चुना गया इसके अगले ही साल कॉंग्रेस की कमान मोतिलाल नहरू के बेटे पंडित जवाल नहरू को दी गई दो सालों के बाद सरदार वल्लब भाई पतेल को पार्टी का नया अध्यक्ष चुना गया वहीं 1936 और 1937 में जवाल नहरू फिर से अध्यक्ष बने देश की आजादी के बाद 1951 में फिर से कॉंग्रेस की कमान पंडित जवाल नहरू को सौपी गई 1951 में कॉंग्रेस की कमान मिलने के बाद बुलगतार चार साल तक अध्यक्ष के पत पर रहे एक समय ऐसा भी आया जब कॉंग्रेस पार्टी ने अपनी एक कद्दावन नेता और ततकालें प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी को पार्टी से बेदखल कर दिया था यह किस्सा है 12 नवंबर 1979 का कॉंग्रेस के दिगज नेता उने इंद्रा गांधी पर अनुशासन भंग करने का आरोप लगाकर उन्हें पार्टी से निकाल दिया था तब इंद्रा गांधी ने एक नई कॉंग्रेस खड़ी कर ली थी जिसका नाम कॉंग्रेस आर रखा गया था बताया जाता है उन्द्रा गांधी के पास अनुभव औ संगठन की समझ कम थी उन्हें गूंगी गुडिया भी कह जाता था उनके उपर पार्टी के दिगज नेताओं का दबाव था चुकि इंद्रा अपने पिता के स्थान पर पी-म की कुर्सी पर बैठी थी लेकिन सभी को गलत साबित करते हुए इंद्रा के नेतरित में कॉंग्रिस में 1967 लोगसभा चुनाव में जन्मत हासिल किया उन्होंने अकेले दम पर मजबूती से चुनाव जीता और सभी कम हुबंद कर दिया सरकार चलाने के साथ थी वो एक मजबूत राज़ी तिग्य के रूप में भी उबरी अपने 149 साल के सफर के दौरान कॉंग्रस को कई बार बड़े जटके भी सहने पड़े ये जटके उसे अपने ही नेताओं से मिले 1885 में पार्टी की स्थापना के बाद से अब तक कॉंग्रिस ने 64 ऐसे बड़े जटके देखे हैं जब कॉंग्रिस नेताओं ने पार्टी छोड़ने के बाद अपनी नई पार्टी बना ली पश्टिम बंगाल की सीम और तर्णमोल कॉंग्रेस के अध्यक मता बेनर जी अगले साल 1999 कोंग्रेस का गठन किया इसके अगले साल 1999 में शारतपवार पीये संगमा और तारिक अनवर ने पार्टी को अलविदा कहकर नैश्णलिस्ट कॉंग्रेस पार्टी बना लिए